सभी जन को राम राम जी, मैं हूँ megha Mishra और एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube channel CBSE updates में, जहाँ मैं आपके लिए लेकर आती हूँ सीबीएसई से जुड़ी हुई सारी अपडेट सबसे पहले सबसे तेज़। तो चलिए आज चलते हैं हमारी अपनी आज की अपडेट के ऊपर, जो कि अगेन फिर से होने वाली है एक central institute of education technology यानी कि साइट की ट्रेनिंग, जो कि एनसीईआरटी दिल्ली से संबंध करती है और सीबीएसई इस ये जो संस्था है इसको पूरा जो है एक तरीके से चलाती हैं। आ जाते हैं कि आज का हमारा जो ट्रेनिंग का टॉपिक है Teacher training, ये होने वाली है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस ट्रेनिंग को लेने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इनकी जो लास्ट डेट्स होती हैं वो बहुत ही अच्छे मतलब टाइम पे ये लोग रखते हैं, बहुत ज़्यादा प्रोवाइड आपको कराया जाता है टाइम। और साथ ही साथ में मेरे चैनल पे आपको इसकी जो post session quiz होती है उसके आंसर की भी अवेलेबल मैं कराती हूँ। तो अगर आप इस ट्रेनिंग को अटेंड करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, ये एक बहुत अच्छी ट्रेनिंग आपके लिए होने वाली है। तो जान लेते हैं आज का जो हमारा ट्रेनिंग का टॉपिक है वो है cyber security concerns in emerging technologies. तो ये जो है टॉपिक होने वाला है और आप देख सकते हैं कि इसका शेड्यूल क्या है। तो बिल्कुल ये लेटेस्ट अभी अभी जो है अपलोड किया गया है सीबीएसई की वेबसाइट पर, तो मैं सीधा आपके लिए इसको लेकर आ गई हूँ। ये देखिए ऑनलाइन ट्रेनिंग होने वाली है cyber security concerns in emerging technologies के ऊपर, जो कि ऑर्गेनाइज की जा रही है साइट एनसीईआरटी के द्वारा कोलैबोरेशन विद 14 CMHA। अब इसकी डेट्स जान लेते हैं। इनकी डेट्स जो है शुरू होगी ट्रेनिंग 5 फेब से और 9 February तक ये ट्रेनिंग जो है वो चलेगी। टाइमिंग क्या रहेगी भाई, यूट्यूब पे ऑनलाइन करना है आपको इस ट्रेनिंग को। 4 से 5 बजे तक आप इसकी टाइमिंग देख सकते हैं, यहाँ पर दी हुई है कि चार से सॉरी चार से पाँच बजे तक ये जो ट्रेनिंग है ये ये चलेगी। रोज़ 1 घंटे की ट्रेनिंग आपको लेनी है और 5 से 9 February मतलब कुल मिलाकर 5 दिन का समय आपके पास है। 5 दिन के बाद आपको आपकी जो कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट है, जिसको हम कहते हैं cpd, जो कि हमको हर साल हर एकेडमिक सेशन में 50 घंटे पूरे करने जो है वो कंपलसरी हैं, उनके 5 घंटे आपको यहाँ से अवेल हो जाएंगे। तो ये एक बहुत ही बढ़िया मौका है आपको जो है अपने 5 घंटे पूरे और करने का आपके cpd सेशन में। ठीक है, आइए अब देख लेते हैं कि इनके टॉपिक्स क्या-क्या होने वाले हैं, आपको क्या-क्या पढ़ाया जाएगा, इसमें क्या-क्या बताया जाएगा। तो डे 1 में आप चेक कर सकते हैं। डे 1 का जो टॉपिक है वो है internet of things, internet of things. 6 February का जो टॉपिक है वो होने वाला है ransomware emerging threats and its counter measures. Seventh Feb का जो टॉपिक है जो आपको बताया जाएगा ट्रेनिंग में वो होने वाला है artificial intelligence attacks. 8 Feb का टॉपिक होगा online banking and cyber security concerns. 9 Feb यानी कि जो लास्ट डे आपका होगा ट्रेनिंग का, उसका जो टॉपिक होगा वो होगा डिमिस्टिफाइंग साइबर थ्रेट इंटेलिजेंस। तो इस तरीके से ये जो टॉपिक्स है ये जो आपको बताने वाले हैं ट्रेनिंग में। आइए आप देख लेते हैं कि मैम ये तो आपने बता दिया कि आपने जो है इतनी इतनी तारीख को है, इतना इतना चलेगा, पर ये कैसे पता चलेगा कि इसमें सर्टिफिकेट मिलेगा कि नहीं? तो ये मैं आपको इंश्योर करती हूँ, बिल्कुल ये हंड्रेड परसेंट सर्टिफिकेट ट्रेनिंग है, फ्री में सर्टिफिकेट आपको इसका मिलेगा, इसका कोई चार्ज आपको नहीं देना है, ये बिल्कुल फ्री है, एकदम फ्री फ्री फ्री, ये बिल्कुल फ्री ट्रेनिंग है। हंड्रेड परसेंट सर्टिफिकेट की आपको गारंटी मिलती है, जो कि सीबीएसई का एक चमचमाता हुआ सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं कि मैम क्या हमको फॉलो करना है सो that हम चीज़ों को आराम से कर भी सकें और साथ-साथ में आप जो है सर्टिफिकेट भी ले सकें। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर जो है इनके जो रिसोर्स पर्सन आपके हैं उनके भी नाम दिए गए हैं कि पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें दिन कौन-कौन जो है होस्ट करेगा। ऑर्गेनाइजिंग टीम का भी यहाँ पर नाम है, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर, टेक्निकल कोऑर्डिनेटर। अब आ जाते हैं कि भाई हमें पार्टिसिपेट कैसे करना है, how to participate in this site technology, site की जो टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग्स हैं उसमें आपको कैसे पार्टिसिपेट करना है। देखिए सबसे पहला स्टेप, स्टेप वन है आपका रजिस्ट्रेशन। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, तो ये लिंक आपको मिलेगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों में, तो वहाँ से जाकर आप सबसे पहले आप जो है इसको फॉर्म से रजिस्टर कीजिए। अब रजिस्टर फॉर्म पे मैं आपको क्लिक करके भी दिखा देती हूँ कि कौन-कौन सी जानकारी है जो आपसे पूछी जाएगी। यहाँ पर मैंने इस तरीके से क्लिक किया और आप देख सकते हैं कि मेरे सामने एक गूगल फॉर्म जो है वो खुलकर आ चुका है। कुछ इस तरीके का इंटरफेस, रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ये, cyber security concerns in emerging technologies. तो सबसे पहले तो आप उस अकाउंट को देख लीजिए जिस अकाउंट से आपको इसको करना है, जिस अकाउंट पर आपको अपना सर्टिफिकेट चाहिए। जैसे कि मेरा जो प्रोफेशनल अकाउंट है वो दूसरा है, तो मैं इसको स्विच अकाउंट करके मैं इसको दूसरा अपना अकाउंट चेंज कर लेती हूँ। इस तरीके से मैंने जो है अकाउंट को कर लिया है चेंज, और अब मैं सेम को रिकॉर्ड में भी डाल दूंगी। ठीक है, तो इस तरीके से मैं इसमें रजिस्टर करती हूँ। चलिए मैं अपना ईमेल आईडी इसमें एक बार और लिख देती हूँ कि मेरा जो ईमेल आईडी है वो क्या होने वाला है। तो मेरा जो ऑटो सजेशन में है वो आ जाता है इस तरीके से, और ये देखिए मैंने ईमेल अपना लिख दिया है। स्टेट में मैं जाती हूँ तो स्टेट में आप अपना जिस भी स्टेट में रहते हैं आप उस स्टेट को चुन लीजिए। मैं उत्तर प्रदेश में रहती हूँ तो मैंने यहाँ पर जो है उत्तर प्रदेश को चूज़ कर लिया है। अब आ जाता है इसका एक और ऑप्शन आपको मिलता है इन केस ऑफ अदर्स, मतलब अगर आप इंडिया के बाहर के हैं तो आप अपना जो पता है, जो कंट्री है या स्टेट है वो इसमें आप इसमें डाल सकते हैं। ठीक है, अब आ जाता है टाइटल। तो टाइटल भाई मैंने अपना चूज़ कर लिया, आप भी अपना चूज़ कर लीजिएगा। पार्टिसिपेंट का नाम, मतलब जैसे कि मैं इसमें पार्टिसिपेट कर रही हूँ तो मेरे को ब्लॉक लेटर्स में अपना नाम लिखना होगा। ये देखिए मैंने जो है अपना नाम लिख दिया है। मोबाइल नंबर भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ, बिल्कुल आप देखते जाइए, आपके सामने मैं पूरा रजिस्टर आपको फॉर्म भर के दिखाऊंगी। और एट लास्ट जब 9 फरवरी को ये एंडिंग पूरी ख़त्म हो जाएगी तो इसके बाद इसका मैं कोशिश करूँगी कि आपके लिए आंसर की भी ज़रूर लेकर आऊँ। तो स्कूल टीचर पर, मैं स्कूल टीचर हूँ, अगर आप स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर हैं, अगर आप टीचर एजुकेटर हैं, ठीक है, रिसर्च स्कॉलर हैं, तो इस हिसाब से आप जो है अपना प्रोफेशन चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं जो है प्राइमरी में टीचर हूँ, ठीक भाई प्राइमरी मैंने डाल दिया है। Have you attended any training previously on based based on this same theme? इस थीम के ऊपर आपने क्या पहले कोई ट्रेनिंग अटेंड की है? तो मैंने नहीं की है तो मैं नो कर दूंगी, अगर आपने की है तो आप येस भी कर सकते हैं। If yes, अगर आपने येस किया है तो किस किस तरीके से आपने उस ट्रेनिंग को अटेंड किया, ये आपको पूरा ब्यौरा देना है, कब अटेंड किया था, कहाँ किया था और किसने वो ट्रेनिंग कराई थी, तो ये चीज़ आपको इसमें बतानी है, ठीक है। What are your expectations, again ये जो है ये एक रिक्वायर्ड क्वेश्चन नहीं है, ये ऑप्शनल है, अगर आपने नो किया है तो आपको इसको भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कहता है कि क्या एक्सपेक्टेशंस है कि कैसी ये ट्रेनिंग आप चाहते हैं। तो भाई सीधी सी बात है कि अगर मैं कोई ट्रेनिंग ले रही हूँ तो सबसे पहले मैं चाहूँगी कि उसमें ढेर सारी इन्फॉर्मेशन हो, वो एक इन्फॉर्मेटिव ट्रेनिंग हो, तो मैंने यहाँ पर इन्फॉर्मेटिव लिख दिया। एनी अदर इन्फो फीडबैक मुझे नहीं देना तो मैंने निल कर दिया है। How do you come to know about the training, तो आप अगर ऑलरेडी आप पेज के बारे में जानते हैं N C E R T C B S E के, तो उनके द्वारा आप लिख सकते हैं, और नहीं तो आप अदर करके यूट्यूब चैनल जो है आप मेंशन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल से हमको ये जो है पता चला तो हम यूट्यूब चैनल लिख देते हैं, और इसके बाद आप सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करेंगे, ये देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस अगेन हमारे सामने आ जाता है, थैंक यू फॉर रजिस्टरिंग, ठीक है। आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो पूरी तरीके से पूर्ण हो चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना होगा, पाँच तारीख का करना होगा इंतज़ार, सो that आपकी जो है ट्रेनिंग शुरू हो सके। चार से पाँच बजे तक का टाइम रहेगा। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है मैम, हमने ठीक है मान लिया हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया, अब नेक्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है, तो चलिए नेक्स्ट स्टेप के लिए मैं आपको लेकर चलती हूँ जो साइट ट्रेनिंग की जो नेक्स्ट स्टेप है उसकी तरफ हम लोग चलेंगे कि भाई इसके बाद अब हमको क्या करना है। तो देखिए रजिस्ट्रेशन हमने कर लिया, ठीक है, रजिस्ट्रेशन स्टेप हमने पार कर लिया। अब हमको चलना है कि भाई हमको लाइव सेशंस देखने हैं। पाँच दिन तक हमको, पाँच फेब से जब ये शुरू होगा तो नौ फेब तक आपको कंटिन्यूसली एन सी ई आर टी के ऑफिशियल चैनल पे आपको लाइव ये मिल जाएगा। इस लिंक को मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन दोनों में इंक्लूड कर दूंगी, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। अच्छा एक चीज़ और, अगर मान लीजिए पाँच तारीख छः सात आठ नौ, मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि हमको पाँच को कुछ काम आ गया, बहुत अर्जेंट काम आ गया, हम जो है ट्रेनिंग को ले ही नहीं पाए, तो इन दैट केस क्या होगा, कुछ नहीं होगा। एक playlist बनाई गई है, ये देखिए लिंक ऑफ the playlist जो आपको 5 फेब को इसी वीडियो में आपको मैं अपडेट करके दे दूंगी, तो उस playlist में जाकर भी आप जो है पुराने वीडियो को देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने 6 तारीख को आपको टाइम मिला, अब 5 का वीडियो तो आप देख ही नहीं पाए, और अगर आप देख नहीं पाएंगे तो जो क्विज होगी बाद में उसके आंसर कैसे देंगे, है ना। तो अगर आपको देखना है तो आप क्या करेंगे, मेरे वीडियो पर वापस आएंगे, मैं इसकी playlist की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कर दूंगी अटैच, तो वहाँ से जाएंगे और 5 तारीख का वीडियो देख सकते हैं। तो इसी तरीके से अगर आप 9 को भी वीडियो सारे देख रहे हैं पुराने भी, तो भी आपको लिंक सारी अवेलेबल मिल जाएंगी, ठीक है। इसके बाद अब क्या होगा भाई, हमने ले लिया 9 तारीख तक हमने सारी जो है, अ, सेशंस ले लिए। थर्ड स्टेप क्या है मैम? थर्ड स्टेप में देखिए आपको पार्टिसिपेट करना होगा एक क्विज में। अगर आप क्विज में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो आपको सर्टिफिकेट, जो आपको सर्टिफिकेट जिसके लिए ट्रेनिंग कर रहे हैं भाई वो मेनली नहीं मिलेगा, ठीक है। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप जो है उसको पार्टिसिपेट करें। पार्टिसिपेशन के लिए क्या करना होगा, लिंक कहाँ से मिलेगी, देखिए सबसे पहले तो आप ये पढ़िए, participate in the post session quiz, score seventy percent, 70% और उससे ज़्यादा ही आपको स्कोर करना होगा। यूजुअली अभी तक जितनी भी साइट ट्रेनिंग्स के बारे में मैंने अपने चैनल पर नोटिफाई किया है, जितनों की भी आंसर कीज़ बनाई है, ज़्यादातर मोस्ट ऑफ द ट्रेनिंग्स में 30 क्वेश्चंस होते हैं और 30 क्वेश्चंस का अगर आप 70% निकालेंगे तो कितने क्वेश्चंस बनते हैं, 21, मतलब मिनिमम 21 आपके, अ, जो आंसर्स हैं वो बिल्कुल सही होने चाहिए, तब जाके आपको क्या मिल जाएगा, सर्टिफिकेट आराम से मिल जाएगा। अब आपको Post session जो क्विज होगी उसकी लिंक कहाँ मिलेगी मैम, हमें कैसे पता चलेगा? कुछ नहीं करना है आपको, एक बार फिर से मेरे इसी वीडियो पर वापस आना है और Post session की जो लिंक है वहाँ से आपको ले लेनी है। वैसे मैं ट्राई करूँगी कि जल्द से जल्द 9 February को जैसे ही लिंक जो है वो अपलोड होती है मैं आपको आंसर की बनाकर भी अपलोड करूँगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको प्रॉपरली आंसर की भी मिल जाए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सो that और भी टीचर्स जो हैं वो, अ, कई बार हम लोग के पास बहुत ज़्यादा समय नहीं हो पाता है या थोड़े बहुत मिस हो जाते हैं, तो इन that case आप मेरी आंसर की से हेल्प ले सकते हैं और अपना एक 100% सर्टिफिकेट जो है 5 घंटे का सी, cpd का वो पा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे कि और भी टीचर्स को इनको बेनिफिट मिल सके। अब चलते हैं कि भाई मैम 9 तारीख को जब लिंक आ जाएगी, मान लीजिए अगर हम 9 को नहीं देख पाए तो इन that case क्या होगा। देखिए यहाँ पर आपको क्लोजिंग डेट आपको एक नज़र आ रही होगी 1 मार्च, मतलब ये कि आपके पास इस ट्रेनिंग को अटेंड करने का, Post session लेने का, रजिस्ट्रेशन करने का, वीडियोस देखने का, ये सब कुछ करने का जो लास्ट डेट है वो आपकी 1 मार्च बन जाती है। 9 February आपकी ट्रेनिंग की लास्ट डेट है, लाइव सेशन की लास्ट डेट है। पर उसके बाद भी वो वीडियोस जो है वो एनसीईआरटी की जो playlist है उस पर अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आप एक मार्च तक उन वीडियोस को देख सकते हैं और एक मार्च तक का ही आपके पास समय है कि आप क्विज़ को भी आराम से कर सकते हैं अटेंड। ठीक है, इसके बाद हमें क्या करना होगा मैम? भाई चौथा एक छोटा सा स्टेप है कि आप फीडबैक फॉर्म को जो है क्या कर दीजिए, भर दीजिए, एग्री कर दीजिए, आपको अच्छा लगा बुरा लगा जो भी है उस तरीके से आप कर दीजिए। और उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट आपकी उसी ईमेल आईडी पर जिससे आपने रजिस्टर किया है, जिससे आपने क्विज़ दिया है, उस ईमेल आईडी पर आपका सर्टिफिकेट जो है वो आराम से जनरेट हो जाएगा। तो I hope आपको मेरी सारी जानकारी ठीक से समझ में आई होगी। अगर इसके बाद भी आपके मन में कोई भी दुविधा उत्पन्न होती है तो मेरा कमेंट सेक्शन हमेशा आप लोगों के लिए ओपन है, बिल्कुल मैसेज कीजिए। व्हाट्सएप, टेलीग्राम, जहाँ भी आप चाहते हैं मुझसे कनेक्ट करना, सभी चीज़ों की जो लिंक है आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन दोनों में। तो एंजॉय कीजिए, बी हैप्पी। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। राधे राधे जी।